Welcome, बहुत बहुत स्वागत है आपका sarkari syllabus यूट्यूब चैनल पर। और अभी हम बात करेंगे जो क्लैट एग्जाम का नोटिफिकेशन जारी हुआ, बिल्कुल लेटेस्ट में ही जारी हुआ है। तो इसमें कौन-कौन से बच्चे फॉर्म भर सकते हैं, क्या इसका फ़ायदे हैं, क्या फॉर्म फीस है, एग्जाम पैटर्न क्या है, इसके बारे में थोड़ी सी हम चर्चा करने वाले हैं। तो ये लेटेस्ट का है, 2022 का है, ठीक है। इस बार का जो क्लैट एग्जाम है वो आपकी नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी उड़ीसा जो है, जो कि कटक में पड़ती है, वो कंडक्ट करवा रही है, ठीक है। और इसका क्लैट का पूरा नाम आप देख सकते हैं, कॉमन लॉ एडमिशन टेस्ट 2020, ठीक है। देखिए इसमें क्या होता है कि कोई भी जो लॉ करना चाहता है, जो एलएलबी करना चाहता है या एलएलएम करना चाहता है, इसके ज़रिए पार्टिसिपेट कर सकता है। आप इसमें एग्जाम देंगे, अच्छे मार्क्स आएंगे, अच्छी रैंक आएगी, तो आप जो है ना, जो नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी है, जो एनएलयू जिसे कही जाती हैं, आपको उनमें दाखिला मिल जाएगा। तो आप वहाँ से अपने लॉ की पढ़ाई, जिसे हिंदी में विधि कहते हैं, तो आप विधि से स्नातक कर सकते हैं, परास्नातक भी कर सकते हैं, ठीक है। क्लैट का डिटेल वीडियो मैं ऑलरेडी चैनल पे अपलोड कर चुका हूँ। आप करियर किस तरह बनाएं, कौन-कौन से कॉलेज हैं, तो आप जाके इसी चैनल पर वो वीडियो भी देख सकते हैं। दो वीडियो मैंने बनाए हैं, एक तो क्लैट क्या होता है, एक दूसरा और कॉलेज के बारे में। अब ये जो 2022 का नोटिफिकेशन आया है, इसकी कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हम आपको बताना चाहेंगे। जैसे कि आपके जो फॉर्म है वो 1 जनवरी 2022 से चालू हो चुके हैं, ठीक है, और 31 मार्च तक चलेंगे, मतलब जनवरी, फरवरी और मार्च, 3 महीने का आपके हाथ में समय है। अपने ऑनलाइन एप्लीकेशन आपको भरना है, भर सकते हैं जाके, कोई दिक्कत की बात नहीं है, ठीक है। आपके जो ऑनलाइन एग्जाम डेट है, आप देख सकते हैं कि 8 मई 2022 को आपका एग्जाम करवाया जाएगा। देखिए हालांकि कोविड बढ़ने लगा है, तो परिस्थितियां तब मई में क्या हो ये अभी के बारे में जज नहीं कर सकते हैं अभी से हम, तो ये समय बताएगा, ठीक है। आपकी फॉर्म फीस की बात करें तो फॉर्म फीस इसकी काफ़ी ज़्यादा फॉर्म फीस रहती है। जनरल ओबीसी वालों से 4000 रुपये लिए जाएंगे, एससी एसटी वालों से 3500 रुपये। तो फॉर्म फीस इसकी मुझे नहीं लगता है इस लेवल की फॉर्म फीस किसी और एग्ज़ाम की होगी। कोई भी आप चाहे आईडी ले लो या आप स्टेट का कोई भी एग्ज़ाम ले लो, सबकी फॉर्म फीस इससे कम ही रहती है, लेकिन इसकी फॉर्म फीस काफ़ी ज़्यादा फॉर्म फीस है। एज लिमिट के बारे में चर्चा करेंगे तो किसी भी उम्र सीमा का कोई भी बच्चा इसमें भाग ले सकता है। आपकी उम्र 50 साल हो भर सकते हो, आपकी उम्र 21 साल आप भर सकते हो, ठीक है। तो शायद ही कोई ऐसा एग्ज़ाम हो जिसमें उम्र सीमा का ऐसा कुछ ना हो, ठीक है। तो इसमें कोई एग्ज़ाम, कोई उम्र सीमा की लिमिट नहीं है, चाहे आपकी कितनी भी कम हो कितनी भी ज़्यादा, आप इसमें फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। तो ये उम्र सीमा की बात हो गई। अब हम देख लेते हैं एजुकेशन क्वालिफिकेशन। तो एजुकेशन क्वालिफिकेशन की हम बात करें, अगर आप यूजी कोर्सेज में, मतलब आप ग्रेजुएशन करना जा रहे हो, आप एलएलबी करना जा रहे हो या बीएलएलबी, ठीक है, ये मोस्टली बीएलएलबी ऑफर करती है, तो ये 5 साल का कोर्स रहता है। इसके लिए आपको कक्षा 12 पास होना ज़रूरी है और आपके कक्षा 12वीं में 45% नंबर होने चाहिए, ठीक है। और एससी एसटी वालों को 40%, 5% की छूट रहती है। तो अगर आप जो है ना बी एल एल बी करोगे तो उसके लिए आपके पास में कक्षा 12 पास होना चाहिए और 45% नंबर होने चाहिए। यहीं अगर आप जो है ना क्लैट एल एल एम करोगे, मतलब कि आप परास्नातक पीजी डिग्री लोगे, एल एल एम वगैरह करोगे, तो उसके लिए आपके पास में एल एल बी डिग्री होनी चाहिए।
और उस एलएलबी डिग्री में पचपन प्रतिशत आपके नंबर होने चाहिए, ठीक है। एस सी एस टी हो तो पचास प्रतिशत होने चाहिए, पाँच प्रतिशत की छूट है। तो आप समझ गए, अगर आप जो है ना इसके तहत पीजी कोर्सेज में दाखिला चाहते हो क्लैट एग्जाम के थ्रू तो एलएलबी में आपके पचपन प्रतिशत नंबर होने चाहिए। अगर आप जो है ना बी एल एल बी करना चाहते हो, यूजी कोर्स करना चाहते हो, तो आपके कक्षा बारह में पैंतालीस परसेंट नंबर होने चाहिए। तो आप एजुकेशन क्वालिफिकेशन समझ गए, ठीक है। उम्र सीमा की कोई इसमें बाध्यता है नहीं, फॉर्म आपको ऑनलाइन भर देना है, सिंपल सा है। तो ये हमने मोटी मोटी बातें इस एग्जाम के बारे में डिस्कस कर ली। अब देखिए क्लैट क्या होता है और डिटेल में जानकारी, नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी कौन कौन सी हैं और जो ना नेशनल लॉ यूनिवर्सिटी की फ़ीस कितनी है, इन सब के तीनों वीडियो में बना चुका हूँ ऑलरेडी। आप जाके चैनल पर ही सर्च कर लीजिए, आपको वहाँ सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। फिलहाल इस वीडियो में हम बस इतना ही रखना चाहेंगे। हम आपसे मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए वंदे मातरम।